दोस्तों, रूस का S-400 एयर डिफेंस सिस्टम अमेरिका के लिए बहुत बड़ी परेशानी बन चुका है। भारत और चीन समेत पाँच देशों ने इसे खरीदा है। तुर्की नाटो में शामिल है। उसने जब S-400 खरीदा तो अमेरिका ने उस पर सख्त प्रतिबंध लगा दिए। दोस्तों, भारत ने जब 2018 में रूस से S-400 की चार रेजिमेंट की डील की थी, तब अमेरिका ने इस पर नाराजगी जताई थी, लेकिन इससे ज्यादा वो कुछ नहीं कर पाया, क्योंकि भारत ने साफ कर दिया था कि वो अपनी रक्षा जरूरतों को हर कीमत पर पूरा करेगा। दोस्तों, इस एयर डिफेंस सिस्टम का कोई मुकाबला ही नहीं है। अमेरिका के पास भी इतना एडवांस सिस्टम मौजूद नहीं है। लेकिन यह भी सच है कि हर देश इसे नहीं रख सकता, क्योंकि दोस्तों S-400 बेहद ही महँगा है। इसके रडार 600 किलोमीटर की दूरी तक सर्विलांस कर सकते हैं। इसकी मिसाइलें 400 किलोमीटर दूर तक टारगेट को मार गिराएँगे। ये all in one air defence system है। दोस्तों, एक अमेरिकी रिसर्चर के मुताबिक चीन के लिए यह सिस्टम इतना उपयोगी नहीं है जितना भारत के लिए है। भारत बहुत आसानी से इसका इस्तेमाल अपने मैदानी इलाकों में चीन पर निशाना साधने के लिए कर सकता है। पाकिस्तान सीमा पर तो S-400 बेहद कारगर साबित होगा। यह लड़ाई का रुख ही बदल देगा। भारत और अमेरिका के बीच स्ट्रेटेजिक अलायंस है। चीन से दोनों देशों का टकराव है। अमेरिका आज के हालात में भारत को नाराज करने का जोखिम नहीं ले सकता। दोनों देशों के बीच गुपचुप सहमति है। दोस्तों, मिलिट्री एक्सपर्ट कहते हैं कि मिडल, लॉन्ग या फिर स्मॉल किसी भी रेंज की मिसाइल इस पर फिट की जा सकती है। भारत के पास ये सभी मौजूद हैं। ये मिनटों में कहीं भी तैनात किया जा सकता है, बहुत ही आसानी से ऑपरेशनल हो जाता है। चीन और पाकिस्तान की तरफ से दोहरे खतरे के मद्देनजर भारत को इसकी जरूरत बहुत ज्यादा है। अमेरिका जानता है कि चीन इसे खरीदेगा। सऊदी अरब और कतर उसके लिए खतरा नहीं है। भारत से उसके करीबी और मजबूत रिश्ते हैं, यानी भारत भी खतरा नहीं है। लेकिन तुर्की नाटो में शामिल है। वो लगातार अमेरिका के करीबी अरब और यूरोप के देशों के खिलाफ आक्रामक रुख अपना रहा है। अमेरिका को इन्हीं देशों की फिक्र है। वैसे भी तुर्की S-400 सिर्फ अपना सैन्य दबदबा बढ़ाने के लिए खरीद रहा है, उसे वास्तव में इसकी कोई जरूरत नहीं। दोस्तों, इसी बीच हमें यह भी देखने को मिला कि भारत के सबसे बड़े दुश्मन चीन को भी रूस ने S-400 देना बंद कर दिया है। तो चलिए जानते हैं ऐसा क्यों है। दोस्तों, चीन को उसके मित्र देश रूस ने परेशानी में डाल दिया है। रूस ने चीन के S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम की डिलीवरी को रोक दिया है। चीन ने इसे दबाव में लिया गया फैसला बताया। हालाँकि उसने किसी भी देश का नाम नहीं लिया, लेकिन उसका इशारा साफ तौर पर भारत और अमेरिका की तरफ है। S-400 दुनिया का सबसे बेहतरीन मिसाइल डिफेंस सिस्टम है। रूस के अलावा सिर्फ चीन और तुर्की के पास इसकी कुछ यूनिट है। भारत को इसकी पहली खेप इसी साल मिलने वाली है। दोस्तों, रूस ने न सिर्फ S-400 की डिलीवरी सस्पेंड की है, बल्कि उसने चीन को यह भी नहीं बताया कि यह मिसाइल डिफेंस सिस्टम उसे फिर कब दिया जाएगा। न्यूज एजेंसी के मुताबिक इस बार रूस ने साफ कर दिया है कि वो चीन को S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम की डिलीवरी रोक रहा है।
चीन की एक मीडिया रिपोर्ट में कहा गया कि इस कदम से साफ तौर पर यह जाहिर हो जाता है कि सिर्फ हथियार खरीद का समझौता करने से कुछ नहीं होता, जरूरी यह भी है कि सिर्फ बिल नहीं, वो हथियार भी आपको मिले। दोस्तों, इस रिपोर्ट में आगे ये कहा गया कि चीन ये मानता है कि रूस ने दबाव में S-400 की डिलीवरी रोकी है। चीन ने तो अपने सैनिकों को इस मिसाइल की ट्रेनिंग के लिए रूस भी भेज दिया था। रूस से भी टेक्निकल एक्सपर्ट चीन आने वाले थे। अब दोस्तों ये नहीं होगा। जिनपिंग सरकार के सूत्रों के मुताबिक रूस ने दबाव में फैसला लिया। चीन के एक अफसर ने कहा कि रूस को लगता है कि महामारी के वक्त अगर S-400 की डिलीवरी चीन को की गई तो इससे चीन की परेशानियां बढ़ेंगी। चीन ने भारत से पहले इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम को खरीदने का फैसला किया था। पहला बैच उसे 2018 में मिल चुका था। भारत को पिछले साल आखिरी तक यह सिस्टम मिलने वाला था। खास बात तो दोस्तों ये है कि रूस ने चीन की डिलीवरी को तो रोक दिया, लेकिन भारत को वक्त पर मिसाइल सिस्टम देने का वादा दोहराया है। दोस्तों, वैसे तो रूस और चीन के बीच दोस्ताना रिश्ते हैं, लेकिन अब इनमें खटास आने लगी है। दरअसल दोस्तों, रूस ने पिछले दिनों अपने Saint Petersburg Arctic Social Science Academy के प्रेसिडेंट वेलरी मिटको को गिरफ्तार किया था। वेलरी पर खुफिया एजेंसियां कई महीनों से नजर रखे हुए थी। उन पर आरोप है कि उन्होंने चीन के बेहद संवेदनशील सैन्य जानकारियां दी और बदले में पैसे लिए। वेलरी के तीन और साथियों को भी गिरफ्तार किया गया है। इनमें दो चीनी नागरिक हैं। इसके बाद से दोनों देशों के रिश्तों में तनाव आ चुका है। तो आइए दोस्तों, अब जानते हैं कि आखिर S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम है क्या चीज। आइए दोस्तों, इसके कुछ बेसिक बातें जान लेते हैं। नंबर एक, ये सतह से हवा में मार करने वाला मिसाइल डिफेंस सिस्टम है। मान लीजिए कि किसी दुश्मन ने हमारे ऊपर फाइटर जेट, मिसाइल या ड्रोन से हमला किया तो S-400 उसको नास्ते नाबूद कर सकता है, यानी वो उसको हवा में ही तबाह कर सकता है। नंबर दो, बेसिकली दोस्तों ये एक डिफेंस सिस्टम है, यानी हवाई आक्रमण से सुरक्षा करता है। S-400 की रेंज 400 किलोमीटर और ये 30 किलोमीटर की ऊंचाई तक लक्ष्य को भेद सकता है। नंबर तीन, S-400 को बनाया है रूसी कंपनी ऑलमाइज एंते ने। ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम 2007 से काम कर रहा है। सबसे पहले इसे मॉस्को में तैनात किया गया था। नंबर चार, आदेश मिलने पर S-400 को 5 से 10 मिनट के अंदर तैनात किया जा सकता है। दोस्तों, रूस के S-400 मिसाइल डिफेंस सिस्टम दुनिया भर में सबसे ज्यादा सफल और ताकतवर माना जाता है, लेकिन अब इसी हथियार ने अमेरिका की परेशानी बढ़ा दी है। भारत, चीन समेत पाँच देशों ने रूस के इस हथियार को खरीदने के लिए सौदा किया है। अमेरिका की नाराजगी के बावजूद भारत ने अपनी सामरिक सुरक्षा के लिए उसकी धमकी को नजरअंदाज करते हुए साल 2018 में रूस से इसके लिए समझौता किया। हालाँकि नाटो में शामिल तुर्की ने भी जब रूस से S-400 खरीदने का फैसला किया तो अमेरिका ने उस पर सख्त प्रतिबंध लगा दिए।
S-400 पर बड़ी अमेरिका की बौखलाहट। दोस्तों, कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इस हथियार को लेकर अमेरिका भारत के खिलाफ भी सख्त रुख अपनाएगा और भारत द्वारा इसे खरीदने के बाद कुछ प्रतिबंध लगा सकता है। हालाँकि दोस्तों, अमेरिका ने प्रतिबंधों के नाम पर दबाव बनाने की हालिया कोशिश को भारत सरकार ज़्यादा तवज्जो देने के मूड में नहीं है, क्योंकि इस हथियार के लिए सरकार पहले ही रूस को सौदे की कुछ रकम दे चुकी है। इतना ही नहीं, गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने बीते साल रूस जाकर इसकी जल्द से जल्द डिलीवरी देने का आग्रह भी किया था। अब दोस्तों, ऐसे में लोगों के मन में यह सवाल उठता है कि आखिर कोई देश अगर अपनी सामरिक सुरक्षा के लिए इस अत्याधुनिक एयर डिफेंस सिस्टम को खरीद लेता है तो अमेरिका को इससे क्या दिक्कत है? तो दोस्तों, इसका जवाब यह है कि अमेरिका को पता था कि वाशिंगटन और बीजिंग के रिश्तों में तनाव आया है, उसके बाद चीन ऐसे हथियारों की खरीद करेगा। दोस्तों, वहीं भारत से अमेरिका के रिश्ते मज़बूत हैं, इसलिए वो उसके लिए खतरा नहीं बनेगा। यही वजह है कि अमेरिका यहाँ उतनी सख्ती नहीं कर रहा है, लेकिन नाटो सदस्य तुर्की का इसे खरीदना उसे नागवार गुजारा हुआ। इसके पीछे का कारण यह है कि तुर्की अमेरिका के करीबी अरब देशों और यूरोपीय देशों के खिलाफ हमेशा आक्रामक रहा है। इतना ही नहीं, तुर्की कई बार अमेरिका की नीतियों की भी आलोचना कर चुका है। तुर्की के S-400 डिफेंस सिस्टम खरीदने से अमेरिका को अपने इन्हीं मित्रों देशों की चिंता है। विशेषज्ञों के मुताबिक तुर्की सिर्फ़ अपने क्षेत्र में सैन्य दबदबा बढ़ाने के लिए इस हथियार को खरीद रहा है, जबकि उसे इसकी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। वैसे विशेषज्ञ S-400 सिस्टम खरीदने के मामले में भारत को लेकर अमेरिका के ज़्यादा सख्त नहीं होने का कारण भी बताते हैं। तो दोस्तों, अब आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि क्या आपको ये बातें पहले से पता थी? अगर नहीं तो इनमें से कौन सी बात आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगी? तो दोस्तों, हमारे इस वीडियो में हमने आपको बहुत सी बातें बताने की कोशिश की। अगर आपको हमारी ये कोशिश अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें इस वीडियो को और इसी तरह की और जानकारी पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ, हम जल्द से जल्द फिर मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।